हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे की कौन सी करेंसी ज्यादा पावरफुल है या किस देश की करेंसी की वैल्यू ज्यादा है इंडिया की या चाइना की आज हम इन दोनों का फुल कमपैरिजन करने वाले हैं तो जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहिए हाँ तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं तो जो चाइना की करेंसी है वो यूवान है जिस तरह हमारे इंडिया की करेंसी रुपी है उसी तरह चाइना की करेंसी यूवान होती है अगर हम बात करें कि एक युवान की कीमत भारत को कितने रुपए देकर चुकानी पड़ेगी तो एक युवान की कीमत भारत को 10 रुपए 80 पैसे देकर चुकानी पड़ती है या इसे इस तरह भी कह सकते हैं कि भारत का एक रुपया चाइना के 0.093 युवान के बराबर होता है चलिए अब जानते हैं कि चाइना की करेंसी भारत के मुकाबले इतना ज़्यादा बड़ी क्यों है और भारत की कम क्यों है किसी भी देश की currency उस पर नेवर करती है कि वह देश कितना develop है और चाइना develop के मामले में आज पुरी दुनिया पर number one में है आज लगभग दुनिया के हर देश में चाइना की कमपनिया मौझूद है और यही कारण है कि चाइना आज इतना develop हो पाया है आपके मन में सवाल तो यह भी उठ रहा होगा कि दुनिया में और भी देश की कमपनिया है पर वो इतना develop क्यों नहीं हो पाए तो यह इसका कारण यह है कि जहां पर दुनिया भर की कमपनिया सुरू में अपना profit देखती है वही चाइना की कमपनिय अपने profit को पीछे रखकर दुनिया भर में पहले अपने product को पहुँचाती है और भी कम दामों पर जिससे कि उसका प्रोड़क्ट जादा विखे और चाइना की कमपनियों का सामान जादा विखता भी है क्योंकि और कमपनियों के तुलना में काफी सस्ता होता है और जब इनका product पूरी दुनिया में ज़्यादा बीखने लगता है तब बाकी कमपनिया धेरे धेरे बंद हो जाती हैं, जिसका फाइदा ये company उठा हैं और अपना product जादा दामों पर बेचने लगती हैं और इनका प्रोड़क्ट ज्यादा दामों पर बिखता भी है क्योंकि अब यह ब्रांड बन चुका होता है और लोग इसे बहुत ज्यादा पसंद करते हैं और यही कारण है कि चाइना की एकोनोमी और करेंसी दोनों ही भारत के मुकाबले बहुत ज्यादा बड़ी है एक समय व आपको कुछ न कुछ सीखने को जरूर मिला होगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और यह इसी तरह की वीडियो आप देखना चाहते हैं तो सस्क्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी ओन कर लेजिए